अस्सलामुअलैकुम। आज हम बनाएंगे बच्चों की मनपसंद बिना ईस्ट का हेल्दी और टेस्टी doughnut की recipe जो बच्चों को बहुत पसंद आती है। तो चलते शुरू करते। आधा कप जैसा हमने यहाँ में पिसी हुई शक्कर लिया और चार टेबलस्पून हमने तेल लिया और चार चम्मच जैसा हमने दही लिए है और दो अंडे लिए हैं। तो इन सारी चीज़ों को अभी हम ग्राइंड कर लेते हैं। तो हमने इसी पे जार में हमने शक्कर को ग्राइंड करे थे, उसी जार में हम दही डालते रहे। चार बड़े चम्मच है ये दही। इसी के साथ हम तेल भी डाल देते हैं। आप बटर का भी इस्तेमाल कर सकते हो। तो इसमें हम अंडा फोड़ के डाल देते हैं। हम थोड़ी ज़्यादा क्वांटिटी में बना रहे तो हम दो अंडे का इस्तेमाल करें हैं। अगर आप कम बनाएं तो अंडा एक डालेगा। तो मैं दो ज़्यादा बना रही हूँ और इसी के अंदर चार चम्मच जैसा तेल डाल रही हूँ। आप बटर का इस्तेमाल करें। आधी चम्मच डालेंगे biking powder, आधी चम्मच डालेंगे biking soda. तो दोनों को हमें डालना है तभी जाके सॉफ्ट बनेगा। एक चम्मच डालेंगे Vanilla SS. अगर आपके पास Vanilla SS ना हो तो बनाना डाल, केला डाल दीजिएगा। एक से दो केला डाल देना तो अच्छा फ्लेवर आ जाएगा। अच्छे से हमने डाल दिया, इसे ग्राइंड कर लेते। हम ये बाउल में डालेंगे जो शक्कर हमने ग्राइंड करके रखे थे उसे डाल दे। एक से डेढ़ कप जैसा हम meda ऐड करेंगे। मैं ज़्यादा क्वांटिटी में बना रही हूँ इसीलिए आप कम बनाएंगे तो कम शक्कर का इस्तेमाल करें। अच्छे से पहले इसे हम मिक्स कर लेते हैं और जो हमने ग्राइंड करके रखे उसी से डाल डाल के आटे की तरह अच्छे से इसे हम गूंद लेते हैं। ज़्यादा गूंदना नहीं पड़ता, हल्का सा खाली हमें मिक्स करना पड़ता है। तो थोड़ा थोड़ा डालकर थोड़ा ये गीला टाइप भी बनाया जाता है, बहुत हार्ड भी नहीं बनाना होता है। थोड़ा जितना नरम रहेगा उतना अच्छा ये फूलेगा। तो सभी को डाल दिए हमने और अच्छे से इसे मिक्स कर लेते हैं हाथों से। अच्छे से मिक्स करके इसे हम ढक के रख देंगे दस से पंद्रह मिनट के लिए, ताकि ज़्यादा और भी सॉफ्ट हो जाएगा। तो पहले अच्छे तरीके से हम मिक्स कर लेते हैं। ये बिना ईस्ट का बना रही हूँ तो अच्छा बनता है और बच्चों को भी बहुत अच्छा लगता है। बच्चों का मनपसंद doughnut होती है। doughnut आज के बच्चे को doughnut बहुत पसंद होती है। तो मार्केट से आपको लाने की कोई ज़रूरत नहीं, आप घर में बनाकर इस तरह बच्चों को दे सकते। तो आप देख सकते हो किस तरह हमने गूंदा है। इसी तरह हमें आटे के डोर की तरह इसे हमें गूंदना है। तो अच्छे से हमने गूंद दिया। इसे दस मिनट के लिए ढक्कन से कवर कर देते हैं फटाफट से। तो मिलते हैं दस मिनट के बाद। जब तक यहाँ पे हम चॉकलेट ले लिए डेयरी मिल्क, अगर हमने नीचे तपेली में गर्म पानी ले लिया, इसे हम गर्म पानी के अंदर अच्छे से इसे हम घोल रहे हैं। अगर इस तरह ना हो तो आप डेयरी मिल्क ले लीजिएगा। इस तरह थोड़ा सा गुनगुना गर्म पानी डालकर इसे ज़्यादा गुनगुना गर्म पानी लेकर इस तरह मिक्स कर देना है तो एक अच्छा सा लिक्विड बन जाएगा। अगर उस तरह आपको नहीं करना है तो गर्म पानी के ऊपर बर्तन रख कर नहीं करना। तो आप स्टील के बर्तन में भी हो जाता है, ज़रूरी नहीं आपको कांच के बर्तन में करना है। तो गर्म पानी हमने डाल दिया, अब देख सकते हो किस तरह लिक्विड बन चुका है। बस हमें इसी तरह इसकी कंसिस्टेंसी चाहिए। अब देख सकते हैं ज़्यादा पतला भी नहीं होना चाहिए, ज़्यादा गाढ़ा भी नहीं, तो इसे हम साइड पर रख देते हैं और चलते हैं डोर की तरफ। तो आप देख सकते हैं इधर दस मिनट हो चुका है। अब इसे ढक्कन से हम खोल देते हैं और इसे हम चेक कर लेते हैं। आप देखते हैं कितना गीला टाइप हो गया है, नरम हो गया है। तो अब इसे थोड़ा सा आटा छिड़क लेते हैं। अगर आप थोड़ा सा बटर या घी लगा, बटर या तेल लगाकर इसे बेल सकते हैं। हमने थोड़ा सा आटा छिड़के, ज़्यादा नहीं छिड़कना है। अब इसे मैं साफ़ कर दूँगी, ज़्यादा मुझे लग रहा है थोड़ा आटा, तो इसे हम निकाल देंगे। इस तरह हाथ में थोड़ा राउंड कर लेना हमें। तो इसे हम दो हिस्से में करेंगे, उसके बाद इसे हम बेलेंगे। अब देख सकते हो हमने इसे इस तरह फैला दिया हाथ में। अब इसे हम फटाफट से बेलेंगे। थोड़ा मोटा बेलना होता है doughnut को, तो फूल के और भी ज़्यादा बड़ा हो जाता है। तो आप देख सकते हैं दो हिस्सों में हमने कर लिया। अब अच्छे से इसे हम बेल लेते हैं। दो हिस्सों में इसे हम बेल लेते हैं। आप इसे का कोई भी डिज़ाइन बना सकते हो। आप इसे कट करके doughnut को तो अच्छे से हमने बेल लिया। आप देख सकते हो हमने कितना मोटा रखा है, ज़्यादा मोटा नहीं है, इतना मोटा होना चाहिए। थोड़ा मोटा हो तो फूल के और भी ज़्यादा मोटे मोटे हो जाएंगे। तो हमने एक कटर ले लिए है गोल सा, आप कोई भी आकार का ले सकता है। इसे इस तरह हम कट कर लेते हैं फटाफट से। हम छोटे छोटे donuts बना रहे हैं क्योंकि बच्चों को छोटे छोटे चीज़ें ज़्यादा पसंद आती है, तो मैं छोटा सा donuts बना रही हूँ। आप बड़ा भी बना सकते हो। तो फटाफट से इसे हम कट कर लेते हैं आसानी से। आप कोई भी कोई चीज़ का ढक्कन से भी काट सकते हो या ग्लास वगैरह किसी से भी काट सकते हो। मेरे पास ये सांचा था कटिंग करने वाला, तो मैं उसी से कट कर रही हूँ। ये बोतल का ढक्कन है, उसी से हम बीच में कट करेंगे। बोतल के ढक्कन से आसानी से हो जाता है। देख सकते हैं कितना आसानी से निकल चुका है। इस तरह हमें निकाल लेना है। अगर उस तरह आपको सभी को इस तरह निकाल कर रख देते हैं, फिर उसका हम बीच में से बोतल का ढक्कन रख के और इसे हम एक अंदर से एक गोलाई का शेप और दे देंगे, छोटा छोटा जैसा doughnut में होता है। तो हम बोतल का ढक्कन में इस तरह हमें शेप दे देना, आसानी से निकल जाता है बिना समय लिए हो और ना झंझट के लिए। फटाफट इस तरह आपको अंगूठे से दबा देना है प्रेशर डाल के, तो आसानी से निकल जाता है। ज़्यादा टाइम भी नहीं लगता और अच्छे से निकल जाता है। तो फटाफट से हम सभी को इसी तरह निकाल लेते हैं और चलते हैं गैस की तरफ, इसे हम छान लेते हैं। बाकी का हम बाद में बनाएंगे, अभी हम इतने ही बना रहे हैं। तेल हमारा यहाँ गुनगुना गर्म हो चुका है। स्लो आंच पर हमें इसे फ्राई करना है क्योंकि ज़्यादा मोटे हमने कटिंग करे तो धीरे धीरे नीचे से पकेगा तो ये फूलेगा। लाइट हाई फ्लेम पर आपको नहीं इसे फ्राई करना, नहीं तो ऊपर ज़्यादा गोल्डन ब्राउन हो जाएगा, अंदर कच्चा रह जाएगा। तो आप देख सकते हो हमें दो मिनट हो गया स्लो आंच पर, तो अच्छे से एक साइड पक गया है, गोल्डन ब्राउन हो चुका है। अब इसे हम पलट देते हैं। इसी तरह हमें पलट देना है और धीरे आंच पे पकाइएगा। मैं दोबारा बोल रही हूँ, हाई फ्लेम पर अगर पकाएंगे तो सब जल जाएंगे। तो अच्छे से अब हमारा गोल्डन ब्राउन हो चुका है। आप सकते हैं लाइट गोल्डन ब्राउन करना है, बहुत डार्क भी नहीं, आपको ज़्यादा डार्क दिख रहा होगा पर ज़्यादा डार्क नहीं है, मीडियम है।
तो तैयार हो गया है। आप देख सकते हो कितना अच्छे से कलर आ चुका है। तो सभी को अब हम निकाल लेते हैं। इसी तरह हमें बनाना है। डोनट बनाना बहुत आसान है, एकदम सिंपल recipe और बच्चों की मनपसंद भी recipe है। तो सभी को हम निकाल लेते हैं फटाफट। चॉकलेट में इसे हम कोटिंग कर लेते हैं। तो आप देख सकते हो कितना अच्छे से बनकर तैयार, एकदम सॉफ्ट और नरम बना, एकदम फुला फुला बना। अगर ईस्ट भी होता तो और भी ज़्यादा होता, पर मैं बिना ईस्ट का बना रही हूँ बच्चों के लिए तो ज़्यादा अच्छा है। आप देख सकते हो कितना अच्छा से फूला है। तो अब फटाफट से हम लिक्विड के अंदर डोनट को कोट कर लेते हैं। अगर इस तरह बच्चों को बना कर दे देंगे या टिफ़िन बॉक्स में भी बना के दे देंगे तो बच्चे को बहुत पसंद आएगा। बनाकर आप फ्रिज में रख सकते हो, जब बच्चा स्कूल जाए तो टिफ़िन बॉक्स में आप एक से दो डोनट दे देंगे तो खुशी खुशी वो खा लेंगे, उन्हें बहुत पसंद होता है बच्चों को। हमारे बच्चों की फरमाइश थी कि मम्मा डोनट बनाओ, इसीलिए हम आज उन लोग की खुशी के लिए डोनट बना रही हूँ। तो आप देख सकते हो फटाफट से इस तरह में बस कोट कर देना है, आसानी से हो जाता है बिना टाइम लिए हुए। बहुत आसान recipe है और बनकर तैयार हो जाता है, आपको मार्केट से लाने की कोई ज़रूरत नहीं। आप देख सकते हो कितना खूबसूरत सा बनकर तैयार हो गया। तो चलते फटाफट से इसे हम सर्व कर लेते। एकदम नरम और सॉफ्ट बना है। थोड़ा सा इसके ऊपर हम गार्निशिंग कर देते हैं ड्राई फ्रूट से। तो आप देख सकते हैं इसका खूबसूरती कलर कितना खूबसूरत सा बनकर तैयार हुआ है। अगर आपको recipe पसंद आए तो लाइक शेयर कमेंट करें। ख़ास करके बच्चों के लिए कमेंट करें कि बहुत अच्छी recipe है, एकदम सिंपल और आसान recipe है। उम्मीद करती हूँ कि आपको recipe बहुत से बहुत ज़्यादा पसंद आएगी, क्योंकि बच्चों के लिए recipe है तो आपको पसंद आएगी। तो अगर पसंद आए तो लाइक शेयर कमेंट करना।